नमस्कार, खबरों की खबर में आपका स्वागत है। दिल्ली के पूर्व मुख्यमंत्री जो तिहाड़ से वापस आए तो फिर कुर्सी पे बैठ नहीं सके, उनके द्वारा ये जो शीश महल बनाया गया था इसका विवाद तो खत्म ही नहीं हो रहा। atishi marlena शिफ्ट कर गई, उनको अलॉट कर दिया गया, लेकिन अब खबर ये आ रही है कि अरविंद केजरीवाल ने अपने लिए जो आशियाना बनाया था उसका बंटवारा होने वाला है। दो दो और मंत्रियों को वो घर अलॉट होने वाला है। बड़ी कहानी सामने आ रही है। PWD के अधिकारी बता रहे हैं कि कई सारे घरों को मिलाकर के केजरीवाल ने यह घर बनाया, कुछ तो गिरा दिए, कुछ बचे हुए हैं। तो अब जो चीफ मिनिस्टर आवास के नाम पे एक बड़ा सा कॉम्प्लेक्स बनाने की जो पूरी प्लानिंग थी उस पे मट्ठा डलता हुआ नजर आ रहा है। PWD दो और लोगों को शीश महल के कॉम्प्लेक्स में शिफ्ट करने वाली है, उनको अलॉट किया जा रहा है। और खुलासा यह हो रहा है कि पहले भी यह बात सामने आई थी, लेकिन किसी मंत्री ने हिम्मत नहीं दिखाई कि उसके तरफ नजर उठा के देख सके, केजरीवाल के सीएमओ कॉम्प्लेक्स के अंदर वो शिफ्ट कर सके। लेकिन अब PWD की तरफ से कहा जा रहा है कि हमने जांच पड़ताल सारी चीज कर ली। ये जो केजरीवाल बाहर निकले और PWD के अधिकारी अंदर जाकर के पूरे कॉम्प्लेक्स को देखा, समझा, तो दो और लोगों को अलॉट किया जाएगा ये शीश महल का जो कॉम्प्लेक्स है उसके अंदर। क्या खबर आ रही है? Last year when a vigilance inquiry was initiated to probe claims of irregularities in the renovation and construction of the Delhi Chief Minister residence at 6 Flagstaff Road, two flats adjacent to the complex were alleged to have been demolished for expansion. It has now come to light that these flats 8A and 8B were not raised and may be allotted by the Public Works Department PWD, it is learned. दो घर को गिराना भूल गए केजरीवाल, वो अभी भी मौजूद है। कहां? ये सीएम हाउस कॉम्प्लेक्स के अंदर। और इसलिए अब जब PWD वाले घूम के आए, देख के आए अंदर, अब ये कह रहे हैं कि भाई अलॉट किया जाएगा।
क्या है पूरी कहानी, ये मैं आपको पूरी तस्वीरों से समझाऊंगा, लेकिन कुछ डिटेल इस खबर को लेकर के जो अधिकारी कह रहे हैं, जो क्लेम किया जा रहा है, उसको भी समझना जरूरी है। A senior government official said some existing residential properties near the CM's residence were merged and a few were demolished to expand the campus. As part of this project, two flats 8A, 8B adjacent to the residence were supposed to be merged too, but this was not done. The houses were vacated at the time, the official said, as the two flats have been unoccupied over a year, the department is planning to reallot them. We offered them to AAP ministers recently, as they were only houses available, but they refused. Currently, we plan to carry out renovation and repairs and add them to the pool of accommodation. PWD के तरफ अधिकारी क्या कह रहे हैं कि केजरीवाल की जो पूरी प्लानिंग थी, उस प्लानिंग में कुछ घर को तो उन्होंने गिरा दिया और कुछ घर बचे रह गए, क्योंकि शीश महल का बवाल खड़ा हो गया। भाई इन्होंने कांड तो बड़ा तगड़ा किया ना, पहले से घर बना हुआ था, उस घर को रेनोवेट करना है, छत टूट रहा है, इस चक्कर में आपने पैसे निकलवाए PWD डिपार्टमेंट से, तो जो घर था उस घर को तो कुछ नहीं किया, लेकिन उसकी जगह एक नई बिल्डिंग बना ली बिना परमिशन के। और जब ये नया घर बन गया, ये जो शीश महल बन गया, तो इसे डिमोलिश कर दिया। अब और भी प्रॉपर्टीज को डिमोलिश किया गया, जो अभी शीश महल है उसके पीछे कई सारे फ्लैट्स को बुलडोजर चला करके खत्म कर दिया गया। लेकिन जब ये बवाल मचना शुरू हुआ तो दो घर छूट गए। दो घर जो छूट गए वहां वो खाली पड़ा हुआ है। अब PWD वाले लोग गए, उन्होंने देखा, उन्होंने कहा कि भाई इसमें तो अब रीअलॉट करेंगे। अब PWD डिपार्टमेंट की तरफ से कहा जा रहा है कि इनको अब रेनोवेट किया जाएगा और दो मंत्रियों को अलॉट किया जाएगा। मंत्री नहीं आएंगे तो किसी अधिकारी को दिया जाएगा। ये एक और समस्या है। क्या है पूरा मामला, इसको जरा मैप के जरिए, तस्वीरों के जरिए जरा देखिए। ये जो आप सैटेलाइट पिक्चर देख रहे हैं, ये दरअसल केजरीवाल के शीश महल का सैटेलाइट पिक्चर है। और समझने के लिए आप समझ लीजिए, ये जो फ्लैग स्टाफ रोड जिधर से मेन गेट है, ये वो सड़क है। अब आप इस चीज को समझिए कि यहां पर शीश महल, या आप देख सकते हैं कि ये शीश महल है इसके अंदर, और शीश महल के ठीक बगल में कैंप ऑफिस है चीफ मिनिस्टर का। केजरीवाल सचिवालय के दफ्तर नहीं जाते थे, साल में कभी एक बार दो बार गए तो गए ना, अदरवाइज कभी वो इसी ऑफिस से अपना सारा कारोबार करते थे। कोई जिम्मेदारी थी नहीं, कोई जिम्मेदारी, कोई डिपार्टमेंट था नहीं, बस नेतागिरी करना है, एडवर्टीजमेंट बनाना है और कैसे इधर का उधर राजनीति करनी है, उसी में उनका समय लगता है। तो ये वहां से ऑपरेट करते थे। लेकिन इनका प्लान क्या था? इनका प्लान ये था, आप देखिए ये जो दोनों साइड की सड़क और ये जो त्रिकोण में जो जमीन नजर आ रही है, ये पूरा का पूरा ये चीफ मिनिस्टर हाउस में कन्वर्ट करने का प्लान था। कुछ बिल्डिंग्स जो अभी शीश महल के पीछे की है उसको तो तोड़वा दिया, वहां नया कंस्ट्रक्शन भी शुरू करवा दिया। लेकिन जब बवाल मचा तो ये जो तमाम और भी जो घर नजर आ रहे हैं वो सीएमओ कॉम्प्लेक्स के अंदर तो है, लेकिन वो अभी तक डिमोलिश नहीं किया गया। जो ओरिजिनल प्लान केजरीवाल का था वो इसलिए अटक गया क्योंकि शीश महल को लेकर के कंप्लेंट्स होने लग गए, मीडिया में आ गया, सब कुछ बवाल मचने लग गया, तो वो डिमोलिश नहीं हुआ। तो डिमोलिश नहीं हुआ तो मकान तो है वहां पे, तो तो अलॉट किया जाएगा। और साल डेढ़ साल से वो खाली पड़ा हुआ है। PWD के अधिकारी बता रहे हैं कि उनको दो मंत्रियों को कहा गया कि भाई आप eight A और eight B में शिफ्ट कर जाइए। उन्होंने कहा नहीं जी, केजरीवाल के बगल में रहेंगे, हमारी ये मजाल, हमारी ये औकात, हमको कल मंत्रिमंडल से बाहर कर दिया जाएगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो पूरी प्लानिंग थी वो फेल हो गई। अब ये कहा जा रहा है कि अब वहां पे उसको अलॉट किया जाएगा, मंत्री रहेंगे, मंत्री रहेंगे नहीं तो अधिकारी को रखा जाएगा, क्योंकि ऑलरेडी इन्वेस्टिगेशन चल रहा है। इन्वेस्टिगेशन किसने चल रहा है? In April 2023 it was claimed that several residents of class 1 government officials were vacated and demolished to expand the CM's residence. Following the claim, the Directorate of Vigilance initiated a probe. The Vigilance Department said that rupees 52 crore 71 lakh was spent by the PWD on the residential complex cum camp office of Chief Minister, and that construction at the residence was marked as an addition and alteration, but an entire building was constructed to replace the existing structure. यही आरोप लगा है इनके ऊपर कि आपने घर जो बनाया अपने लिए, जो शीश महल आपने जो बनाया, वो बिना किसी परमिशन के PWD के अधिकारियों के ऊपर दबाव डाल करके PWD मिनिस्टर उस समय जो है सत्येंद्र जैन जो तिहाड़ में भी सड़ रहा है, उसने ये सारा कारनामा किया और उस वजह से क्या हुआ, 7 PWD engineers involved in the construction had faced suspension and disciplinary action. They were further asked to explain why the old structure at Six Flag Staff Road was demolished without a survey report and why no building plans were sanctioned for the new building constructed by the PWD. The Central Bureau of Investigation also initiated an inquiry into the matter and a probe is underway, said officials. आपने शीश महल खड़ा कर दिया, आपने इतनी बड़ी प्लानिंग कर ली, सब कुछ कर लिया बिना परमिशन के। क्या सोच के कि कानून आपके लिए एडजस्ट नहीं करता देश के अंदर में? हम कानून का पालन नहीं करेंगे, हम दिल्ली के राजा हैं, मुगल बादशाह की तरह हम अपनी मनमानी करेंगे, मेरा मन होगा किसी घर को तोड़ देंगे, किसी घर की जगह पे हम नहीं अपने लिए महल तैयार कर लेंगे, वियतनाम से संगमरमर लगवा देंगे, नौ नौ लाख रुपए का पर्दा लगा लेंगे, वो भी दिल्ली की जनता के पैसे पे। आपको अय्याशी करनी, खुद कमाओ, खुद का बनाओ। जिसको जो बहुत सारे लोग हैं जो उस तरह का घर बना करके रखते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। आप अपने आप को कट्टर ईमानदार भी कहोगे और ये सारा काम करोगे। बेचारे 7 इंजीनियर नप गए हैं केजरीवाल के चक्कर में। अब मसला क्या हुआ कि कॉम्प्लेक्स तो बन नहीं सका, क्योंकि अब इसके ऊपर सीबीआई इन्वेस्टिगेशन और तो atishi marlena को भी कहा गया है। जो लेटर दिया गया उनको अलॉटमेंट का, उसमें लास्ट पैराग्राफ में लिख दिया गया है कि ऑलरेडी विजिलेंस और सीबीआई की जांच चल रही है और जब कभी भी इन्वेस्टिगेशन के लिए जरूरत पड़ेगी तो सीबीआई के लोग, विजिलेंस के लोग अंदर आकर के इंस्पेक्शन कर सकते हैं और उसमें आपको कोऑपरेट करना पड़ेगा। कोऑपरेट आप नहीं करेंगे तो फिर आपका अलॉटमेंट कैंसिल किया जा सकता है। ये जो दो घर हैं जो ठीक आपके कॉम्प्लेक्स के अंदर हैं, अब वहां कौन आएगा कौन नहीं आएगा ये तो देखना पड़ेगा। लेकिन आपने इस तरह का काम किया कि धीरे धीरे हर दिन कुछ न कुछ खबर आ रही है। PWD के लोग शीश महल के अंदर के चप्पे चप्पे का वीडियो, फोटोग्राफ सब वो लेकर के गए हैं। हमें भी इंतजार है, दिल्ली की जनता को भी इंतजार है और देश की जनता को भी इंतजार है कि केजरीवाल ने गरीब जनता के पैसे का इस्तेमाल किस तरीके से अपनी आशियाना, अपने शीश महल को बनाने में किया है। PWD से गुजारिश है कि वो वीडियो जो है सार्वजनिक करे ताकि देश तो देखे कि जो शख्स कल कहता था कि ना गाड़ी लूंगा ना बंगला लूंगा, वो किस तरह से चार्टर्ड प्लेन, चार्टर्ड हेलीकॉप्टर और अपने लिए एक शीश महल बना करके पब्लिक को बेवकूफ बनाया। आप देखते रहिए capital TV. हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।